हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज की सीरीज में हम लोग 8 january 2022 के पेपर को सॉल्व करेंगे। यानी 8 january 2022 को आपके ctet के एग्जाम में जो hindi pedagogy से क्वेश्चन किए गए थे उन क्वेश्चन को देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से किस शिक्षण शास्त्र का अर्थ है कि बच्चों के अनुभवों, उनकी बात तथा उनकी सक्रिय भागीदारी को प्रमुखता देनी है। इस प्रकार के शिक्षण शास्त्र के लिए बच्चों के मनोवैज्ञानिक विकास तथा रुचियों को ध्यान में रखकर अधिगम की योजना बनानी चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट है शिक्षार्थी, सेकंड है बाल केंद्रित, थर्ड है शिक्षक केंद्रित, फोर्थ है विस्तारवादी। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। जैसा कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से किस शिक्षण शास्त्र का अर्थ है कि बच्चों के अनुभवों, उनकी बात तथा उनकी सक्रिय भागीदारी को प्रमुखता देनी है। इस प्रकार के शिक्षण शास्त्र के लिए बच्चों के मनोवैज्ञानिक विकास तथा रुचियों को ध्यान में रखकर अधिगम की योजना बनानी चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि आंसर तो आप लोग को कंफर्म हो ही गया होगा, क्योंकि मैंने इतनी सारी सीरीज करवा दी है, सारी चीज़ें जो है सारे क्वेश्चन है डिटेल में बताए हैं, तो अब आपको कहीं कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इसका आंसर आप लोग फटाफट करिए कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हैं हर जगह शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा बाल केंद्रित होगा। ठीक है, बच्चों के अनुभवों, उनकी बातों तथा उनकी सक्रिय भागीदारी को प्रमुखता देनी है। इस प्रकार के शिक्षण शास्त्र के लिए बच्चों के मनोवैज्ञानिक विकास तथा रुचियों को ध्यान में रखकर अधिगम की योजना बनाई जाती है, यानी बाल केंद्रक, बच्चे को केंद्र मान करके। ठीक है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, समालोचनात्मक शिक्षण शास्त्र दृढ़ता से किस बात में विश्वास करता है? फर्स्ट है बच्चे विद्यालय के बाहर जो कुछ भी सीखते हैं वह अप्रासंगिक है। सेकंड है शिक्षार्थियों के अनुभव तथा दृष्टिकोण महत्वपूर्ण है। थर्ड है शिक्षक को सदैव कक्षा निर्देशों में आगे रहना चाहिए। फोर्थ है शिक्षार्थियों स्वतंत्र रूप से तर्क करने की आवश्यकता नहीं है, यानी शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्क करने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करिए, समालोचनात्मक शिक्षण शास्त्र दृढ़ता से किस बात में विश्वास करता है? बच्चे विद्यालय के बाहर जो कुछ भी सीखते हैं वह अप्रासंगिक है, या फिर शिक्षार्थियों के अनुभव तथा दृष्टिकोण महत्वपूर्ण है। थर्ड है शिक्षक को सदैव कक्षा निर्देशों में आगे रहना चाहिए। फोर्थ है शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्क करने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग बताइए। बच्चे विद्यालय के बाहर जो कुछ भी सीखते हैं वो अप्रासंगिक है, ये तो नहीं होगा। शिक्षक को सदैव कक्षा निर्देशों में आगे रहना चाहिए, ये भी नहीं होगा। शिक्षार्थियों को स्वतंत्र रूप से तर्क करने की आवश्यकता नहीं है, ये भी नहीं होगा। यानी शिक्षार्थियों के अनुभव तथा दृष्टिकोण महत्वपूर्ण है, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि शिक्षक नया पाठ पढ़ाने से पहले विद्यार्थियों को मनोरंजन से जुड़ी गतिविधि में संलग्न करते हैं तो क्या उद्देश्य हो सकता है? फर्स्ट है विद्यार्थियों का ध्यान हटाना, सेकंड है पाठ आरंभ करने से पूर्व विद्यार्थियों को अनुशासन में करना, थर्ड है कार्यभार को कम करना, फोर्थ है विद्यार्थियों में प्रोत्साहन और उत्साह का संचार करना। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। यदि शिक्षक नया पाठ पढ़ाने से पहले विद्यार्थियों को मनोरंजन से जुड़ी गतिविधि में संलग्न करते हैं तो क्या उद्देश्य हो सकता है? विद्यार्थियों का ध्यान हटाना, ये नहीं होगा। पाठ आरंभ करने से पूर्व विद्यार्थियों को अनुशासन में करना, ये भी आपका नहीं होगा। कार्यभार को कम करना, ये भी नहीं होगा। यानी विद्यार्थियों में प्रोत्साहन और उत्साह का संचार करना, फोर्थ ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मनुष्य अनुभव के माध्यम से भाषा ठीक उसी प्रकार से सीखते हैं जिस तरह वे अन्य कौशल सीखते हैं। यह किस विचारक के सिद्धांत की ओर संकेत करता है? ऑप्शन फर्स्ट है चॉम्स्की, सेकंड है प्याजे, थर्ड है वाइगोत्स्की, फोर्थ है स्किनर। दोस्तों जैसा कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, मनुष्य अनुभव के माध्यम से भाषा ठीक उसी प्रकार से सीखते हैं जिस तरह वे अन्य कौशल सीखते हैं। यह किस विचारक के सिद्धांत की ओर संकेत करता है, ये हमें बताना है। तो दोस्तों इसमें स्किनर जो है आपका करेक्ट आंसर होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। रचनावादी कक्षा में शिक्षार्थी किस प्रकार से कार्य करते हैं? फर्स्ट है समूह में अंतःक्रिया करते हैं तथा कक्षा में आवाज़ें करते हैं। सेकंड है अपनी कापियों में सभी विकल्प लिखते हैं। थर्ड है केवल शिक्षक के साथ ही अंतःक्रिया करते हैं। फोर्थ है किसी भी तरह अंतःक्रिया नहीं करते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। रचनावादी कक्षा में शिक्षार्थी किस प्रकार से कार्य करता है, करते हैं? किसी भी तरह की अंतःक्रिया नहीं करते हैं, ये नहीं होगा आपका। केवल शिक्षक के साथ ही अंतःक्रिया करते हैं, केवल वर्ड आप देख पा रहे होंगे। अपनी कापियों में सभी विकल्प लिखते हैं, ये भी नहीं होगा। यानी समूह में अंतःक्रिया करते हैं तथा कक्षा में आवाज़ें करते हैं, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भाषा शिक्षण के सिद्धांत के रूप में नहीं लिया जा सकता? ये हमें नहीं बताना है कौन सा भाषा शिक्षण के सिद्धांत के रूप में नहीं लिया जा सकता। फर्स्ट है चयन तथा श्रेणियों में बांटना, सेकंड है विशिष्ट रूप से पठन कौशल पर बल देना, थर्ड है एकीकृत तरीके से शिक्षण करना, फोर्थ है अधिक से अधिक अवसर देना। तो दोस्तों इसमें क्या बताना है हमको, कौन सा भाषा शिक्षण के सिद्धांत के रूप में नहीं लिया जा सकता? चयन तथा श्रेणियों में बांटना ये तो हो सकता है, एकीकृत तरीके से शिक्षण करना ये भी हो सकता है, अधिक से अधिक अवसर देना ये भी हो सकता है, विशिष्ट रूप से पठन कौशल पर बल देना, दोस्तों बल देने की कहीं बात ही नहीं की गई है तो ये हमारा नहीं होगा, यानी सेकेंड ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और हर जगह शेयर करिए ताकि हर स्टूडेंट जुड़ सके।
सहपाठी एक दूसरे के प्रति स्वीकृति का भाव रखें, इसके लिए किस तरह का कक्षाई परिवेश उपयुक्त है? फर्स्ट है विविधता वाले शिक्षार्थियों वाली समावेशी कक्षा, सेकंड है चयनित शिक्षार्थियों वाली समावेशी कक्षा, थर्ड है विविधता वाले शिक्षार्थियों वाली विशिष्ट कक्षा, फोर्थ है चयनित शिक्षार्थियों वाली विशिष्ट कक्षा। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, सहपाठी एक दूसरे के प्रति स्वीकृति का भाव रखें, इसके लिए किस तरह का कक्षाई परिवेश उपयुक्त है? चयनित शिक्षार्थियों वाली विशिष्ट कक्षा, क्या ये होगा हमारा? नहीं होगा। विविधता वाले शिक्षार्थियों वाली विशिष्ट कक्षा, ये भी नहीं होगा। चयनित शिक्षार्थियों वाली समावेशित कक्षा, ये भी नहीं होगा। यानी विविधता वाले शिक्षार्थियों वाली समावेशी कक्षा, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? इसमें भी दोस्तों क्या बताना है हमें, जो नहीं है वो हमें बताना है। फर्स्ट है अप्रभावकारी आदतों को हटाना, सेकंड है उन भाषा तथ्यों को दोबारा पढ़ाना जो उन्होंने सही तरह से नहीं सीखे हैं, थर्ड है शिक्षार्थियों को अच्छी तरह से रटाना, फोर्थ है उद्दीपन उपागमों के साथ शिक्षार्थियों में अधिगम के लिए रुचि जागृत करना। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, निम्नलिखित में से कौन सा उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, ये हमें बताना है। अप्रभावकारी आदतों को हटाना, ये तो आपका होगा ही। उन भाषा तथ्यों को दोबारा पढ़ाना जो उन्होंने सही तरह से नहीं सीखा है, ये भी हमें हमारा जो है उद्देश्य में आता है। उद्दीपन उपागमों के साथ शिक्षार्थियों में अधिगम के लिए रुचि जागृत करना, ये भी होगा। यानी शिक्षार्थियों को अच्छी तरह से रटाना, ये हमारा नहीं होगा, तो हमें नहीं ही बताना है। तो थर्ड ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भाषा पढ़ाते समय विद्यार्थियों की प्रतिभागिता को बढ़ाने के लिए कौन सा सबसे उपयुक्त उपागम होना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट है संरचनात्मक उपागम, सेकंड है संप्रेषणात्मक उपागम, थर्ड है व्याकरण अनुवाद विधि, फोर्थ है निमज्जन विधि। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, भाषा पढ़ाते समय विद्यार्थियों की प्रतिभागिता को बढ़ाने के लिए कौन सा सबसे उपयुक्त उपागम होना चाहिए? इसका आंसर आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में करिए। ऑप्शन फर्स्ट संरचनात्मक उपागम, या फिर सेकंड संप्रेषणात्मक उपागम, थर्ड है व्याकरण अनुवाद विधि, फोर्थ है निमज्जन विधि। इसका आंसर आप लोग बताइए। दोस्तों जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि मैम पंद्रह नंबर का जो pedagogu आता है वो पूरा करवा दिया करिए, तो दोस्तों मैंने वो सारे क्वेश्चन ले लिए हैं जो पंद्रह क्वेश्चन आपके आते हैं, लेकिन थोड़ा मुझे टाइम को मैनेज करना पड़ रहा है, तो आप लोग भी उसी तरह इन चीज़ों को समझिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए ताकि हर स्टूडेंट तक पहुँचे।
तो दोस्तों इसका आंसर जो करेक्ट होगा वो होगा हमारा सेकंड ऑप्शन, संप्रेषणात्मक उपागम। ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। जैसा कि आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, भाषा पढ़ाते समय विद्यार्थियों की प्रतिभागिता को बढ़ाने के लिए कौन सा सबसे उपयुक्त उपागम होना चाहिए? तो ये संप्रेषणात्मक उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि शिक्षक सभी बच्चों की अधिगम शैली को ध्यान में रख रख कर शिक्षण करना चाहते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए? फर्स्ट है, बच्चों को अपनी प्रतिभा तथा अधिगम शैली को प्रदर्शित करने के लिए पाठ्य सहगामी गतिविधियों में भाग लेने की सलाह देनी चाहिए। सेकंड है, योगात्मक आकलन परीक्षा में बैठने से पहले सभी पाठों की पुनरावृत्ति करने के लिए कहना चाहिए। थर्ड है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि उन्होंने संकल्पनाओं को पूर्ण रूप से सीख लिया है, विद्यार्थियों की जल्दी जल्दी परीक्षा लेनी चाहिए। फोर्थ है, विद्यार्थियों की विविधता को संबोधित करने के लिए विविध प्रकार की शिक्षण विधियों का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों इसका आप लोग आंसर करिए, यदि शिक्षक सभी बच्चों की अधिगम शैली को ध्यान में रखकर शिक्षण करना चाहते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए? बच्चों को अपनी प्रतिभा तथा अधिगम शैली को प्रदर्शित करने के लिए पाठ्य सहगामी गतिविधियों में भाग लेने की सलाह देनी चाहिए। योगात्मक आकलन परीक्षा में बैठने से पहले सभी पाठों की पुनरावृत्ति करने के लिए कहना चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए कि उन्होंने संकल्पनाओं को पूर्ण रूप से सीख लिया है, विद्यार्थियों की जल्दी जल्दी परीक्षा लेनी चाहिए, ये भी नहीं होगा। विद्यार्थियों की विविधता को संबोधित करने के लिए विविध प्रकार की शिक्षण विधियों का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों ये आपका सबसे बेस्ट आंसर होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा की कक्षा में सबसे अधिक प्रभावकारी शिक्षण विधि है? फर्स्ट है शुद्ध उच्चारण पर बल देना, सेकंड है पुस्तक की पाठ्य सामग्री को सस्वर पढ़ाना, थर्ड है शुद्ध उच्चारण तथा भावों के साथ पढ़ने पर बल देना, फोर्थ है शिक्षार्थियों की रुचि के विषय पर चर्चा करना तथा विषय वस्तु से संबंधित शब्द संपदा पर ध्यान देना। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में फटाफट करिए। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा की कक्षा में सबसे अधिक प्रभावकारी शिक्षण विधि है? दोस्तों आपके ज़्यादातर जो कमेंट हैं वो पॉजिटिव आते हैं, तो थैंक यू आप लोगों को, आप लोग भी मेहनत कर रहे हैं। इसी तरह आप लोग अपने एग्ज़ाम हॉल में अपना जो पेशेंस है इसी तरह बनाए रखिएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग एक अच्छा स्कोर करके आएंगे। तो दोस्तों इसका आंसर जो शुद्ध उच्चारण पर बल देना ये तो आपका नहीं होगा। पुस्तक की पाठ्य सामग्री को सस्वर पढ़ना ये भी नहीं होगा। शुद्ध उच्चारण तथा भाव के साथ पढ़ने पर बल देना ये भी नहीं होगा। यानी शिक्षार्थियों की रुचि के विषय पर चर्चा करना तथा विषय वस्तु से संबंधित शब्द संपदा पर ध्यान देना। फोर्थ ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं ये करेक्ट आंसर कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन के पॉजिटिव आंसर आते हैं, कुछ ही होते हैं जो मिस्टेक होते हैं। तो बहुत खुशी मिलती है आपका ये आंसर देखकर, आपका कमेंट देखकर।
अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, शिक्षार्थियों को सीखने तथा विषय पर महारत प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है बशर्ते फर्स्ट है वे जानते हो कि परीक्षाओं में विषय वस्तु के प्रति उनकी समझ के लिए उनकी परीक्षा ली जाएगी। सेकंड है उन्हें विश्वास हो कि जो काम वे कर रहे हैं वह रोचक है तथा उनके स्वयं के और शिक्षक के जीवन से संबंधित है। थर्ड है उन्हें इस बात का पूर्वाभास हो कि उन्हें निर्देशात्मक उद्देश्यों की उपलब्धि के लिए सकारात्मक पुनर्बलन मिलेगा। फोर्थ है वे इस बात को महसूस करते हो कि एक तरह के कार्य में वे अपने सहपाठियों से बेहतर निष्पादन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग बताइए। दोस्तों टाइपिंग में जो है थोड़ा मिस्टेक हो जाती है तो आप इसके लिए सॉरी, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वर्ड में हो जाती है, तो आप लोग इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस मत करिएगा। जहाँ मिस्टेक होती है मैं बता देती हूँ, उसके लिए सॉरी हो जाता है टाइपिंग में कुछ ना कुछ, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग करिए। शिक्षार्थियों को सीखने तथा विषय पर महारत प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है बशर्ते उन्हें इस बात का पूर्वाभास हो कि उन्हें निर्देशात्मक उद्देश्यों की उपलब्धि के लिए सकारात्मक पुनर्बलन मिलेगा, यानी थर्ड ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्यार्थियों को अच्छा भाषण देने का प्रशिक्षण देने के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती? नहीं की जा सकती हमें बताना है। फर्स्ट है शुद्ध उच्चारण का प्रदर्शन करके दिखाना। सेकंड है जिह्वा तथा होठों की सही स्थिति का अभ्यास करना। थर्ड है शिक्षार्थियों को जीवन की वास्तविक स्थितियों पर बोलने के अवसर उपलब्ध कराना। अब तो आप लोगों ने आंसर पकड़ ही लिया होगा। फोर्थ है शिक्षार्थियों को एक मिनट के लिए बोलने का अवसर देना ताकि आप उसकी त्रुटियों का निदान कर सकें। दोस्तों जैसा कि मैं आपसे बार बार कहती रही हूँ कि क्वेश्चन में जहाँ पे नई वर्ड आए उसको ध्यान दीजिएगा आप लोग, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो जल्दी जल्दी में ये नहीं छोड़ करके जो पॉजिटिव आंसर होता है उसको करके निकल जाते हैं। तो इस पर आप लोग बहुत बारीकी से ध्यान दीजिएगा, इसीलिए जहाँ भी नई वर्ड आता है मैं उसको अंडरलाइन कर देती हूँ। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। शुद्ध उच्चारण का प्रदर्शन करके दिखाना, जीवा तथा होठों की सही स्थिति का अभ्यास कराना, शिक्षार्थियों को जीवन की वास्तविक स्थितियों पर बोलने के अवसर उपलब्ध कराना। फोर्थ है शिक्षार्थियों को एक मिनट के लिए बोलने का अवसर देना ताकि आप उसकी त्रुटियों का निदान कर सकें। विद्यार्थियों को अच्छा भाषण देने का प्रशिक्षण देने के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती, ये हमें बताना है। दोस्तों थर्ड ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, शिक्षार्थियों को जीवन की वास्तविक स्थितियों पर बोलने के अवसर उपलब्ध कराना, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, जैसा कि आप क्वेश्चन को समझिएगा, कौन सी युक्ति विद्यार्थियों को अच्छा भाषण देने के प्रशिक्षण देने के लिए इस्तेमाल नहीं की जा सकती, तो ये हमें बताना है। तो हमारा थर्ड जो ऑप्शन है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भाषा कौशलों के उपकौशल हैं, ये इसमें हमें बताना है। तीन है या फिर चार है या फिर पाँच है या फिर तीन। यहाँ पे तीन तीन डबल आ गया, यहाँ पे दो रहेगा दोस्तों, यहाँ पे आप लोग दो कर लीजिएगा, इसमें दो होगा, ठीक है। भाषा कौशलों के उपकौशल हैं, फर्स्ट है दो, सेकंड है चार, थर्ड है पाँच, फोर्थ है तीन। तो इसमें कौन सा आंसर आपका करेक्ट होगा? भाषा कौशलों के उपकौशल कितने हैं? तो दो हैं दोस्तों, यानी फर्स्ट ही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, ठीक है, दो होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज की इस सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन आपके दोस्तों 8 january 2022 को पूछे गए हैं। बोधगम्य निवेशों का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया? फर्स्ट है स्टीफन क्रेशन, सेकंड है नॉम चॉम्स्की, थर्ड है बी एफ स्किनर, फोर्थ है लैरी सेलिंकर। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। बोधगम्य निवेशों का विचार सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया? दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो स्टीफन क्रेशन के द्वारा दिया गया, यानी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज की सीरीज के पंद्रह pedagogy के क्वेश्चन, कैसे लगे आप लोगों के और इन पंद्रह क्वेश्चन में आप कितना कर पाए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, अपना लव और सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए।